ओम सिरी गनेशा इनमा दोस्तो एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार जून रविवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पकोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो यदि आप वैवशाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेश के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है जैंदोस्तो चल अचल संपत्ती के द्रश्टी से भी निवेश करना आपके लिए आज बहुती अच्छा हो सकता है इसलिए समय और परस्तिती को देखते हुए निवेश का भी आज अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको कामयाभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तो साथ साथ कोई प्रत्यासित आए या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आए का अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी गतिविदी में जो आपके उदेश से का इसपस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिम प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथ ही और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तो रचनात्मक कारों के पृति आज आपका रुजान इस अवसर का आप लाब उठाएं और नए तरीके से काम करने का मोगा हाथ से ना जाने दें अपनी रचनात्मक्ता से अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं अपनी कार चमता से दूसरों को आज आप प्रभावित करेंगे कर चेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनला अब भी आज आपको हो सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव है अन्यता परिसानिया बढ़ सकती हैं अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिव पारिक इस्तित्यां तनावपूर्ण हो सकती हैं जिसकी वज़े से घर में विखराव का माहूल हो सकता है इसलिए घर परिवार में आपसी समंजस बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्रे को करें अपने जिम्मेदारियों को नि आता पिता या पडोसी उन्हें सांती प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने द्रश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगी रख सकते हैं इससे आपका अधिक इतर समय मल्टी टास्किंग में व्यत्तित होगा बस वही करते रहें जो आप कर रहे हैं और आपको जरूरी सफलता मिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा हैं आपको बेचेन करेगा दोस्तो कर रभार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे इसलिए किरोद की आज अधिकता रहेगी नकारात्मक विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली हैं दोस्तो आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती है और उसका प्रभाब आपके प्रेम जीवन में नकारात्मक रूप से आ सकता है आपकी प्रेम पाने की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसे व्यक्ति आपके जीवन में आएगा जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन साबित होने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाय के गतिविदियां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर भजार में निवेश करना अनलाबदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा साथी साथ नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज गा दिन अच्छा रहेगा विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तो आज आपके लिए वैपार से संबंदित किसी यात्रा पर जाने के भी योग बनेंगे टोट का चैरी से संबंदित कोई अच्छी खुसकबरी आज आपको प्राप्त हो सकती है साथी साथ जो लोग सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का सुक मिल सकता है आपकी आमंदनी में अच्छी खासी व्रद्धी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती है दोस्तो समय आज का आपके केलियर केरे काफी अनुकूल होगा और आपको सरकारी छित्र में काफी फायदा होगा आपको अपने कामों के लिये श्वैम पर ही निर्बन होना होगा ना कि दूसरों पर साथी साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अफसर आज प्राप्त होंगे वेपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक खर्चों की भी अधिकता रहेगी शाथन रहे दोस्तो बात कर लेते हैं जापका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको किसी तरह के स्वास्त से सम्मंदित गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संबंदित समस्य उत्पन होने पर समय से उपचार कराना बेहद आवशक है जिस से समय रहते किसी भी तरह की अनहुनी को रुक आजा सके शावधान रहें इसलिए दोस्तों आप अपने खान पान पर विशेश रूप से ध्यान दें साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रूपाई क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक सवा मीटर लाल कपड़ा लें ज्यां दोस्तों उस सवा मीटर लाल कपड़े में आप अपने श्रद्धा के अनुशार अपने शामर्थ के अनुशार गुड़ और चावल भरकर आप किसी जवतमंद को भगवान शुरदेव के समर्ण करते हुए दान करें ज्यां दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान शुरदेव आपके समस्त कष्ट को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिसानियों का अंत करेंगे और आपके जीवन में खुसियां खुसियां होंगी ज्यां दोस्तों आपके सुपाय को वश्य करें आपको अवश्य ह लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै शुरदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लैक करना ना भूलें धन्यवाद